जिसका डायलॉग तो आप सभी को याद है कि गजब बेइज्जती है, लेकिन उस कैरेक्टर का नामो निशान आपको पता नहीं है, उसके बारे में बाकी कुछ भी चीजें पता नहीं है। ऐसा ही बहुत सारे बच्चों के साथ होता है कि उनको chemical equations, chemical reactions के आसपास की कहानियां तो याद रह जाती हैं, पर उस chemical reaction में एग्जैक्टली क्या हुआ था, क्या प्रोडक्ट थे, क्या रिएक्टेंट थे, ये याद नहीं रहता। क्या आपकी जिंदगी में भी chemical reaction Panchayat web series के उसी कैरेक्टर की तरह हो गया है जिसका डायलॉग तो आप सभी को याद है कि गजब बेइज्जती है, लेकिन उस कैरेक्टर का नामो निशान आपको पता नहीं है, उसके बारे में बाकी कुछ भी चीजें पता नहीं है। ऐसा ही बहुत सारे बच्चों के साथ होता है कि उनको chemical equations, chemical reactions के आसपास की कहानियां तो याद रह जाती हैं, पर उस chemical reaction में एग्जैक्टली क्या हुआ था, क्या प्रोडक्ट थे, क्या रिएक्टेंट थे, ये याद नहीं रहता। तो आज अगर आप भी इस समस्या से जूझ रहे हैं तो इस वीडियो में अंत तक बने रहना। मैं आपको एक ऐसे फुल प्रूफ टेक्निक बताऊंगा जिससे आप chemical reactions बहुत अच्छे तरीके से अपने टिप्स पे कर लेंगे, मेमोराइज कर लेंगे, जो कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही फ्रूटफुल है। इसमें अगर मैं बात करूं तो सबसे पहला स्टेप आपको जो करना है वो क्या है sir? The first step which you have to do is take a pen and paper. एक पेन उठा लो, एक पेपर उठा लो, एक पेन उठा लो, एक पेपर उठा लो, और उसके बाद क्या करें सर? पेन पेपर तो हमारे पास सदियों से है, फिर भी रिएक्शन याद नहीं हो रहे, क्या केवल पेन पेपर लेने से याद हो जाएगा? नहीं सर, तो जादू नहीं है यहां पे, मेहनत करनी पड़ेगी। उसके बाद हम क्या करेंगे सर? पेन पेपर लेने के बाद फिर what will will be doing, उसके बाद हम क्या करेंगे, सभी रिएक्शन को राइट डाउन करेंगे। कैसे राइट डाउन करेंगे तो इसको ध्यान से सुनना। केमिस्ट्री को पढ़ने का सबसे बेस्ट तरीका है कि लिख लिख के याद करना। याद रखना, इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री हो या ऑर्गेनिक के रिएक्शंस हो, आपको क्लास में जो भी पढ़ाया जाए उसको उसी दिन घर जाके नोट डाउन कर ले। अगर आप ये नोट डाउन करने की हैबिट डेली इनकलकेट कर लोगे, हर दिन ये काम करोगे, तो इसकी गारंटी मैं ले सकता हूं कि आप कभी भी chemical reaction से परेशान नहीं होगे। सर आप ये चीज इतनी गारंटी से कैसे कह सकते हैं? इसकी गारंटी से मैं इन चीजों को इसलिए कह रहा हूं क्योंकि ये प्रिंसिपल जो मैं आपको दिखा रहा हूं कि भाई लिख लिख के याद करो, that is based on a, that is based on a effect जिसको हम कहते हैं मसल मेमोरी इफेक्ट, जो आर्मीज यूज करती है सर। तो ये इतनी फुल प्रूफ टेक्निक है कि इसको आर्मी भी यूज करती है। That is called the muscle memory effect. इसमें क्या होता है, जैसे एक एग्जांपल देके आपको समझाता हूं। मान लो अगर तुम्हारे सामने से गोलियां चलनी शुरू हो जाए, जो कि जनरली आर्मी के जवानों के साथ, आर्मी के अफसर के साथ जो कि फ्रंट लाइन बॉर्डर पे होते हैं, उनके साथ ऐसा हो सकता है, तो आपका दिमाग काम करना बंद कर जाएगा। ऐसे सिनेरियो में आप दिमाग से कोई डिसीजन ले ही नहीं पाओगे। तो उनकी ट्रेनिंग में ऐसी छोटी-छोटी चीजें इतनी ज्यादा बार उनको कराई जाती हैं, जैसे कि गोली की आवाज आई, तुरंत जमीन पे लेट जाओ, जमीन पे लेटने के बाद अपने एल्बो के बल पे उठो और देखो कि भैया गोली किधर से चली है। तुम खड़े होके देख रहे हो गोली किधर से चली है, तो सीधा हेडशॉट आएगा और खत्म सर, मामला वहीं दी एंड हो जाएगा। तो आप फिर ऊपर उठोगे, फिर देखोगे कि गोली किधर से, हलचल किधर से हो रही है, फिर क्रॉल करोगे। अब जब भी कोई जवान, जब भी कोई अफसर गोली की आवाज सुनता है, सबसे पहला इफेक्ट ये होता है सर, क्योंकि दिमाग काम नहीं कर रहा होता।
और इसको हम कहते हैं मसल मेमोरी। आपके मसल्स की भी मेमोरी होती है। एग्जाम्पल के लिए अगर तुम्हें अपना नाम लिखना है, तुम नींद में भी अपना नाम लिख दोगे सर। पता है क्यों? क्योंकि आपके मसल्स को पता है, दिमाग को काम करने की जरूरत नहीं होती है। यही चीज अगर हम बार-बार लिख लिख के प्रैक्टिस करेंगे सर, तो रिएक्शंस हमारी मसल मेमोरी बन जाएगी। हम दिमाग में भले ही कुछ और सोच रहे होंगे पर रिएक्शन सही लिख देंगे। That is the best way to memorise any reaction, either in inorganic chemistry और इन ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। तो कीप स्टडिंग, कीप राइटिंग, लिखते रहो, पढ़ते रहो। Bye bye, take care.